नमस्कार प्रदेश की एहम खबरें लेकर हाजिर है सुजस आवाज राजस्थान नमस्कार प्रदेश की खास खबरें लेकर एक बार फिर हाजिर हैं आपके साथ सपना और नीलम नजर सबसे पहले आज की हेडलाइन्स पर प्रदेश के चिकित्सा संस्थानों में लगाई जाएंगे एक लाख पौध है चिकित्सा विभाग चलाएगा हारी वन विरिक्षा रोपन अभियान प्रदेश के 27 अकांक्षी ब्लोक्स के स्वास्थे संकेतांकों में सुधार के लिए राजिस्तरी अधिकारियों को मिली जिम्मेदारी आवंटित ब्लोक की मानिटरिंग कर देनी होगी रिपोर्ट मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने मतगर्णा की तैयारियों को लेकर की समिक्षा बैठक मतगर्णा इस्थल और मतगर्णा प्रक्रिया को लेकर दिये आवश्यक दिशान देश और अब खबरें विस्तार से एक जुलाई से 31 जुलाई तक संचालित किया जाएगा उन्होंने बताया कि सामुदैक स्वास्ति केंदर और इससे निचलिस्तर के चिकितसा संस्थानों में पांच और इससे उचतर चिकितसा संस्थानों में दस पौधे लगाए जाएंगे इस प्रकार प्रदेश भर में करीब एक लाख पौदे लगाए जाएंगे। श्रीमती सिंग ने बताया कि अभियान के लिए फलदार और छायादार रक्षों का चैन किया गया है। समिक्षा की जाएगी, साथ ही एक अगस्त एक नवंबर और तीन फरवरी दोहजार पचीस को पौधों की प्रगती से निदेशाले को अवगत भी कराना होगा। स्वस्त सिवाओं का जाईजा लेंगे और आफशक सुधार के साथ ही प्रगती को लेकर उच्चादिकारियों को रिपोर्ट प्रस्तुत करेंगे। अतिरित मुख्य सचीव ने बताया कि भारत सरकार ने देश भर में 500 आकांक्षी ब्लॉक चिनहित किये हैं। इन में से 27 ब्लॉक राजिस्थान के हैं। यह वे ब्लॉक हैं जो सामाजिक आर्थिक संकेतों में तुलनात्मक रूप से पिछड़े हुए हैं। इन शेत्रों के सतत और समगर विकास के लिए 49 विबिन संकेतों में सुधार की रूप रेखा बनाई गई हैं। इन 27 ब्लॉक्स के स्वास्था संकेतों में सुधार होने से प्रदेश के स्वास्था संकेतों के इस्ति और भी बहतर होगी। मुख्य निर्वाचन अधिकारी प्रविन गुप्ता ने लोगसभा चुनाव की चार जून को हुने वाली मतगणना की तयारियों को लेकर जिला निर्वाचन अधिकारीं के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के माथिम से पैक्षक कर समीक्षा की। मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने मंगलवार को वीसी के माधिम से सभी जिला निर्वाचन अधिकारीं से कहा कि मतगणना को लेकर आयोग द्वारा दिये गए दिशा निर्देशों का गंभीरता के साथ पालन सुनिश्यत करवाएं। श्रीगुप्ता ने मतगणना स्थल की तयारी, मतगणना स्थल की अंदर और बाहर सुरक्षा के इंतजाम, मतगणना दल, EVM और पोस्टल बैलिट गंणा, मतगणना के दोरान वीडियोग्राफी, ETBPS की गंणा को लेकर तयारी, विवीपैट, पेपर स्लिप काउंटिंग और अन्य अंतजामों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दी, उन्होंने कहा कि EVM के सुरक्षा व्यवस्था के पुखता इंतजाम रखे जाएं और पूरी पार दर्शिता की साथ मतगणना की प्रक्रिया को पूरा करवाएं, श्रीगुप्ता ने बताया कि राज्य में 27 म मतगणना केंद्र स्थापित किये जाएंगे, जिन में सभी लोगसभाक्षित्रों की साथ बागे तौरा विधानसभा उप्चुनाव के लिए मतों की गिंती की जाएगी। साथ ही पोस्टल पैलिट की गणना समाप्थ होने के बाद हर उमीदवार को मिले जाक मतबत्रों की खोशना की जाएगी। आज के बुलेटिन में फिल हाल इतना ही, फिर होगी आपसे मलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।